Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो आज के सेशन में 5 मिनट में टॉप 10 Current affairs के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे कम समय में सुपर फास्ट रिवीजन इस क्लास में आप सभी का रहता है। सभी परीक्षाओं के लिए यह क्लास महत्वपूर्ण है। आज है 29 March और आज के सेशन में 29 March से संबंधित टॉप 10 Current affairs के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। पहला सवाल है कि निम्न में से किसने असम की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? तो 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी गई है विश्व बैंक के द्वारा। राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला सवाल, किस देश ने घातक मारबर्ग वायरस रोग के प्रकोप की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स ये घोषणा की गई है तंजानिया के द्वारा। तंजानिया कहाँ पर है? अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल, गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा की गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा की गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं कृष्ण प्रकाश, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल, भारत की पहली बॉक्साइट प्रमाणित संदर्भ सामग्री को किस संस्था द्वारा विकसित किया गया है? तो फ्रेंड्स इसे बी ए आर सी के सहयोग से नालको ने विकसित किया है। राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला सवाल, नई दिल्ली में किस देश के दूतावास ने स्पेनिश हिंदी फुटबॉल शब्दकोश का लोकार्पण किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्पेन। अगला सवाल है, वर्ष 2023 के लिए असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? तो असम वैभव किसे दिया गया है फ्रेंड्स? याद रखेंगे डॉक्टर तपन सेकिया को। सही answer option B. Next question, state of school feeding world wide report किसने जारी की है? तो state of school feeding world wide report जारी करता है विश्व खाद्य कार्यक्रम। सही answer option A. Next question, 27 March 2023 से 2 साल की अवधि के लिए एनडीटीवी का स्वतंत्र निर्देशक नियुक्त किया गया है। तो दो लोगों को किया गया है, यूके सिन्हा और दीपाली गोइंका। सही आंसर ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। अगला सवाल, रेबीज की रोकथाम और नियंत्रण के लिए राष्ट्रीय रेबीज नियंत्रण कार्यक्रम किसने लॉन्च किया है? तो राष्ट्रीय नियंत्रण रेबीज जो कार्यक्रम है ये लॉन्च किया गया केंद्र सरकार के द्वारा। Right answer option D. Next question, कहाँ की रहने वाली आलिया मीर को वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है?
तो वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार मिला है आलिया मीर को और ये रहने वाली हैं जम्मू कश्मीर की। पुरस्कार दिया है उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने। राइट आंसर ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स, आप सभी को इन क्वेश्चंस के बारे में अगर डिटेल से जानना है ना, तो सुबह चार बजे वाली जो क्लास रहती है ना करंट अफेयर की, जिसमें आपको करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जी के जी एस भी कराया जाता है, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो एक बार इस क्लास को ज़रूर देख लीजिएगा। बिल्कुल कम से कम समय में आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इस क्लास में दी जाती है। इस क्लास की पीडीएफ बाद में आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्ज़ाम ऑर्बिट क्लासेस से आप सभी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको जीके जीएस के क्वेश्चन भी कराए जाते हैं और करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है ना, वो ईजिली आपको टेलीग्राम पर मिल जाता है। तो ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।